nariyal Pani का सेवन सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसमें vitamin C, E, iron, calcium, copper, phosphorus, potassium और मैग्नीशियम आदि पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जो सेहत को कई लाभ पहुंचाते हैं। त्वचा और बालों के लिए भी nariyal Pani बहुत ही लाभकारी होता है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से शरीर की कई परेशानियां दूर हो सकती है। यह इम्यूनिटी बढ़ाने से लेकर पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने तक भी काफ़ी फायदेमंद होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ स्वास्थ्य समस्याओं में नारियल का पानी का सेवन करने से सेहत को नुकसान भी पहुंच सकता है। इससे रोगी की मौजूदा स्थिति बिगड़ सकती है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किन लोगों को nariyal Pani का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे क्या-क्या नुकसान होते हैं उसके बारे में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पहला है सर्दी जुकाम होने पर। सर्दी जुकाम होने पर nariyal Pani का सेवन सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। दरअसल इसकी तासीर ठंडी होती है, जिससे यह शरीर को ठंडक प्रदान करता है। nariyal Pani का ज़्यादा सेवन करने से सर्दी जुकाम की समस्याएं बढ़ सकती है। दूसरा है हाई ब्लड शुगर के मरीज को। डायबिटीज़ के मरीज को नारियल का पानी का सेवन सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। दरअसल इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बेहद ही हाई होता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी काफ़ी अधिक होती है। इसे पीने से ब्लड शुगर लेवल तेज़ी से बढ़ सकता है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो डॉक्टर की सलाह पर ही इसका सेवन करें। तीसरा है किडनी से जुड़ी बीमारी में। जिन लोगों को किडनी से जुड़ी कोई समस्या हो उन्हें nariyal Pani का सेवन नहीं करना चाहिए। दरअसल इसमें पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है, जिसे किडनी फिल्टर नहीं कर पाती। इसकी वजह से यह किडनी में जमा होने लगती है और जिससे किडनी की बीमारी होने का खतरा बढ़ जाता है। चौथा है लो ब्लड प्रेशर में। जिन लोगों को लो ब्लड प्रेशर की समस्या है उनके लिए नारियल का पानी का सेवन हानिकारक हो सकता है। अगर आप लो बीपी के मरीज हैं तो nariyal Pani पीने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें। पांचवा है वजन बढ़ाता है। nariyal Pani में कैलोरी की मात्रा अधिक होती है। ऐसे में अगर आप nariyal Pani ज़्यादा पीते हैं तो आपका वजन बढ़ सकता है, इसलिए ज़रूरत से ज़्यादा nariyal Pani नहीं पीना चाहिए। छठा है दस्त की समस्याएं होने पर भी ना पिएं। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा nariyal Pani पीते हैं तो इससे आपको दस्त की समस्याएं हो सकती है। इसमें पोटेशियम ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है जो दस्त का कारण बनता है। इसके अलावा ब्लोटिंग की समस्या में भी nariyal Pani का सेवन नहीं करना चाहिए।
और भी ऐसी जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।